अगर आपका भी batting करते हुए head fall होता है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आज की cricket में सबसे ज़्यादा तो बैट्समैन अकेडमी लेवल पर, स्टेट लेवल पर जूझ रहे हैं अपनी हेड की प्रॉब्लम को लेकर। नेट्स में batting करते हैं या फिर मैच में batting करते हैं, कोचेस आके पूछते हैं कि क्या दिक्कत आ रही है, तो वो बताते हैं आपको सबसे मेजर प्रॉब्लम आपके हेड में है, जिसकी वजह से आपको बॉल प्रॉपर जज नहीं हो रहा है और आपका बॉडी का बैलेंस ठीक नहीं रह रहा है। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा आप कैसे पता करोगे आपका हेड एक्चुअल में फॉल हो रहा है या नहीं हो रहा है, आपकी बॉडी जो अनबैलेंस हो रही है वो क्यों हो रही है, और वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कि आप कैसे ठीक कर पाओगे इस सब चीज़ों को। तो हेलो एवरीवन, मैं ललित देवा, नए सर्टिफाइड cricket कोच, आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे डिटेल में बताऊंगा ना कि आपका हेड कभी भी फिर फॉल नहीं होगा और उसको आप ज़्यादा एक, एक हफ्ते से पंद्रह दिन में आप इसको ठीक कर लोगे। तो watch the video till the end. उससे पहले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए along with the bell icon, जिससे मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। ठीक है गाइस, सबसे पहले तो एक कॉमन जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा आती है बिगिनर के साथ में, या फिर जो अच्छे बैट्समैन होते हैं उनके बॉल बॉडी पे आता है, तब ये बहुत दिक्कत आती है। वो दिक्कत क्या आती है सुन लो। आप जब batting कर रहे हो ना, आपने हेलमेट पहना हुआ है, आपको आधे रास्ते तक बॉल दिखा बहुत अच्छे से, पिच होने के बाद आपको बॉल नहीं दिखा, ठीक है। तो पता है इसका क्या दिक्कत है? बहुत सारे बैट्समैन की ये दिक्कत आती है कि उन्हें बॉल हाथ से छूटता दिखाई दिखाई देता है, लेकिन जब बॉल लैंड करता है बॉल दिखाई नहीं देता। बहुत सारे बैट्समैन की दिक्कत ये आती है कि उनको जब जब वो batting करते हैं ना तो मिडिल स्टंप से इधर का बॉल, मतलब मिडिल स्टंप से बाहर का बॉल, ऑफ साइड का बॉल, वो बहुत अच्छे से खेल लेते हैं, यहाँ का बॉल अच्छे से खेल लेते हैं। जैसे ही बॉल उनके पैड लाइन पे आता है ना, उनको बॉल यहाँ पे आके ब्लर हो जाता है। तो इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है कि आपकी हेड की पोजीशन, आपकी आंखें हिल जाती हैं। देखो क्या होता है, हमारी आंखें जो होती हैं ना वो एक कैमरे की तरह काम करती हैं। मैंने स्टांस लिया हुआ है, अब मैंने अपने हेड को स्टडी मोड पे डाल दिया है। अब मेरी आंखें जो हैं वो बॉल को कैप्चर कर रही हैं, बॉल की स्पीड को कैप्चर कर रही हैं, बॉल की लाइन और लेंथ, बॉल की ट्रेजेक्टरी को कैप्चर कर रही हैं, ठीक है। अब क्या होता है देखो, ऑफ स्टंप के बाहर वाला बॉल कोई बात नहीं, नॉर्मल है, उधर का बॉल हमें आराम दिख जाता है। जब बॉल हमारी बॉडी पे आता है ना तो बैट्समैन क्या गलती करते हैं, उनका फ्रंट शोल्डर होता है, ये बॉडी वाले बॉल पर अपने फ्रंट शोल्डर को डिप नहीं करते, जिससे उनका जो आंखों का जो रेटिना है ना वो रहता तो नैरो से ब्रॉड के लिए है, लेकिन जब बॉल उनके पैड लाइन पे आता है तो फ्रंट शोल्डर की वजह से, देखो आपको साइड व्यू दिखाता हूँ मैं, जब बॉल आता है पैड लाइन पर तो फ्रंट शोल्डर की वजह से उनका ये वाला एरिया, ये वाला एरिया ब्लॉक हो जाता है। मतलब फ्रंट शोल्डर डिप नहीं करते हैं, फ्रंट शोल्डर उनका ऐसे रहता है, फ्रंट शोल्डर डिप नहीं करते जिससे उनका ये वाला एरिया ब्लॉक हो जाता है। और फिर यहाँ वाली जो बॉल होती है ना उसको खाली बस वो एक अंदाजे से मारते हैं, अंदाजे से ऐसे देखो ये, तो उन्होंने सोचा कि बॉल वहाँ लैंड किया है और बॉल लैंड हो गई यहाँ पे आ रहा होगा, तो बस बैट को ऐसे अंदाजे से यहाँ घुमा देते हैं। मतलब कुछ फ्रिक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए बॉल उनकी आंखों के सामने से गायब हो जाता है। वो गायब क्यों होता है? Just because of your front shoulder. आपको क्या करना है इस, इस तरह के उसमें, तो मैं इसको आपको लास्ट में बताऊंगा, ठीक है, चलो अभी बता दे रहा हूँ। आपको क्या करना है इस तरह में, जब भी आपके बॉल बॉडी लाइन पे आ रहा है तो आपको अपना ट्रिगर मूवमेंट के बाद जब भी बॉल बॉडी लाइन पे आ रहा है आपको स्लाइटली अपना फ्रंट शोल्डर डिप करना है ऐसे ये, जिससे आपका जो आंखों का विजन है ना, आपका हेड थोड़ा सा पिच के पास आ जाए और आपके आंखों का विजन जो ब्रॉड जो चल रहा है, नैरो से जो ब्रॉड चल रहा है, वो ये वाली लाइन भी कवर कर ले, स्टंप के लाइन या फिर आप बोल सकते हो पैड लाइन, ठीक है। एक तो ये हो गया।
दूसरा क्या हो गया, जो बिगिनर होते हैं ना, हम उनको बोलते हैं कि आपको जब स्टांस लेना है, स्टांस में अपने आपको बॉलर को वॉच करना है शोल्डर के ऊपर से, चिन को रखना है शोल्डर के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ से क्या करना होता है, जब आप बॉलर को वॉच कर रहे हो, आपने अपना ट्रिगर मूवमेंट लिया, ट्रिगर मूवमेंट आपने बहुत लेट से लिया और उसमें क्या किया, आपने अपनी आंखें हिला दी। तो अपनी आंखें हिला दी ना, तो आपकी बॉल आपको एकदम क्लियरली विजिबल नहीं होगा, मतलब आपको कुछ ऐसा ब्लर। चलो मैं क्या आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आप कैमरे से कोई फोटो कैप्चर कर रहे हो, ठीक है, आपने फोटो कैप्चर करते हुए कैमरा को हिला दिया तो क्या होगा, फोटो ब्लर हो जाएगा या फिर थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि कुछ धुंधला धुंधला दिखाई देगा। तो सेम थिंग यहाँ भी होता है, आपकी आंखें कैमरे की तरह काम कर रही हैं, आपने बॉल को जज करते हुए अपनी आंखों को अगर हिला दिया तो आपको बॉल थोड़ा सा ब्लर दिखाई देगा, मतलब आंखों के सामने ऐसा लगेगा बॉल है ही नहीं है, कुछ गायब सा हो रहा है। जब तक आप अपने हेड को, जब तक आप अपने हेड को फिर से स्टेबल करोगे, जब तक बॉल आपके पास आ जाएगा। तो यहाँ पे जो बिगनर बोलते हैं कि उनको बॉल दिखाई नहीं दे रहा, तो वो दिक्कत ये आती है, वो अपने हेड हिला देते हैं। अब आप हेड को पता है कैसे ठीक करोगे, देखो आप अपने हेड को अपने फ्रंट शोल्डर से कनेक्ट कर दो, एकदम कनेक्ट, कि अब भाई आपका फ्रंट शोल्डर जहाँ जाएगा आपको अपना हेड वहीं लेके जाना है, ठीक है। ये थोड़ा लॉक कर दो ऐसे। अब आप जहाँ जहाँ आपका फ्रंट शोल्डर जाएगा वहाँ वहाँ अपने आप हेड को लेके जाइए बस। इसकी आपको दोनों प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपका हेड अपने आप ठीक हो जाएगा। ये प्रॉब्लम तो आती है जो बिगिनर लेवल होती है बैट्समैन। अब बात करते हैं जो एलीट लेवल बैट्समैन होते हैं, उनका उनका head fall होता है। अब head fall की वजह से दिक्कत क्या आती है वो आपको बता रहा हूँ मैं, ठीक है। आपको शायद ही किसी ने बताया होगा, लोग बता देते हैं आपका head fall हो रहा है, आपको कैसे पता लगे आपका head fall हो रहा है, ठीक है। आपकी आंखें हिल रही हैं, हेड हिल रहा है, तो मैं बता दिया आपको, आपका हेड हिलेगा, आपको बॉल जज नहीं होगा, पैड लाइन के बॉल आप क्लियरली वॉच नहीं कर पाओगे। लेकिन जब आपका head fall होता है ना, तब क्या दिक्कत आती है वो आपको वीडियो में बताऊंगा, और ऐसा बताऊंगा ना आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। स्टांस लिया हुआ मैंने आपको बताया, नॉर्मल जब आप स्टांस ले रहे हो आपको अपनी दोनों आंखें पैरेलल रखनी है ऐसे आपको स्टांस में। लेकिन क्या करते हैं, जब आप खेल रहे हो आपको ऑफ स्टंप पे बाहर बॉल मिला अच्छा, वहां से हल्का सा बॉल इनस्विंग हुआ, ठीक है। अभी आप अपना अपने हेड को आपको ये ऐसे रखने को बताया है, लेकिन आप जब बॉल वहां से इनस्विंग होता है ना, तो नेचुरल में बैट्समैन क्या करते हैं, बैट्समैन वहां पर एडजस्टमेंट करते हैं। तो एडजस्टमेंट करते हुए उनकी आंखें पैरेलल के बजाय जब बॉल इनस्विंग होता है तो आंखें ऐसी हो जाती हैं, ये आप देखो वीडियो में भी। तो जब आंखें आपकी ऐसी हो जाएंगी ना, तो आपका जो एक बॉल पर विजन है, ब्रॉड विजन मैंने बोला, नैरो से ब्रॉड, वो विजन वहां से पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा और बॉल को पिक नहीं कर पाओगे, ठीक है। अब गाइज head fall होने का एक और मैं आपको रीज़न बता दूं जो मुझे बहुत बड़ा रीज़न लगता है। जब आपका फुटवर्क फॉल्टी है, आप उससे पहले एक और बात जान लो कि आपका जब head fall होता है ना, तो आप ज़्यादातर आपका head fall होगा कब, जब आप फ्रंट फुट पर शॉट खेलोगे, बैक फुट पर कभी नहीं होता, बहुत ही रेयरली होता है। फ्रंट फुट पे क्या होता है, देखो मैंने बॉल प्लेस किया हुआ, वीडियो आपको दिख रहा होगा। अगर मैंने अपना फुटवर्क फ्रंट फुट बॉल के अलॉन्ग साइड लैंड नहीं किया है, चलो मैं बता रहा हूँ आपको, मैंने अपना फ्रंट फुट लैंड किया स्टंप की लाइन में, ठीक है, और बॉल ऑफ स्टंप बाहर है यहाँ पे, तो अभी मैंने अपना फ्रंट फुट तो लैंड कर दिया। अब मुझे इस बॉल को खेलने के लिए अब मैं एडजस्टमेंट करूंगा, अपने हेड को वहाँ लेके जाऊंगा उधर। अब फ्रंट फुट तो मैंने यहाँ लैंड कर दिया है, हेड को जब मैं वहाँ लेके जाऊँगा ना, तो मेरे बॉडी मुझे अलाउ कर रही है, मेरा फ्रंट फुट मुझे अलाउ कर रहा है मेरा बॉडी का वेट ट्रांसफर करने के लिए इस डायरेक्शन में। लेकिन मैं अपने हेड को वहाँ लेके जाऊँगा तो मेरा बॉडी का वेट कुछ अमाउंट बॉडी का वेट इस डायरेक्शन में मुझे अलाउ, अलाउ करेगा, और मेरा बेस यहाँ पे है, हेड वहाँ जाएगा तो मेरी बॉडी फॉल हो जाएगी। बॉडी जब फॉल होगी ना, तो ना तो आपके शॉट में पावर आएगी ना शॉट में कंट्रोल आएगा।
ये आपका जब फुटवर्क फॉल्टी होता है, इसमें आप एक केस में और देख सकते हो, जब बैट्समैन कॉट बिहाइंड होते हैं, सामने वाला बॉल है, ठीक है, बॉल बॉलर ने रिलीज किया, बैट्समैन ने बॉल रीड कर लिया, बॉल ऑफ स्टंप के लाइन में है, बैट्समैन ने अपना फ्रंट फुट यहाँ पर डाल दिया, ठीक है, आपने सुना भी होगा कोचेस से कि बॉल को चेज करने मत जाओ, फ्रंट फुट पे पैर यहाँ डाल दिया, बॉल के अलॉन्ग साइड डाला, लेकिन बॉल स्विंग होता हुआ आ रहा है, आपने पैर डाला यहाँ पे, बॉल स्विंग होता हुआ बॉल की लाइन ये आ गई, ठीक है। अब बैट्समैन ने देखा कि बॉल स्विंग हो गया है, अब वो क्या कर रहे हैं, यहाँ पर अपने हेड को बॉल के ऊपर लेके जाके बॉल को चेज कर रहे हैं और इससे उनके बैट का आउटसाइड एज लग जाता है और बैट्समैन कॉट बिहाइंड हो जाता है। तो ये भी एक, एक बहुत ही मेन रीज़न है आपके हेड का फॉल होने के लिए। आपका जब फुटवर्क फॉल्टी होगा या आपका फ्रंट फुट बॉल के अलोंग साइड नहीं होगा तो आपका head fall हो जाएगा। तो आपको ये दो तीन चीज़ें याद रखनी है हेड की जब भी आपको प्रॉब्लम फेस कर रहे हो रहे हो। सबसे पहले तो आपकी आंखें नहीं हिलनी चाहिए, है ना। आंखें हिल गई तो बॉल ब्लर हो गया, आप बॉल की लाइन और लेंथ स्पीड जज नहीं कर पाओगे, आपको पता भी नहीं चलेगा आपके पास बॉल कब आ गया, ठीक है। सेकंड क्या है, आप जब कोई शॉट खेल रहे हो ना, जितना पॉसिबल हो सके अपनी दोनों आंखों को पैरेलल रखो। आप ऑफ स्टंप पे खेल रहे हो तो भी अपनी दोनों आंखों को पैरेलल रखो, लेग स्टंप पे खेल रहे हो अपनी आंखों को पैरेलल रखो, कवर ड्राइव स्ट्रेट ड्राइव जो भी ड्राइव खेल रहे हो, बैकफुट खेल रहे हो, अपनी आंखों को पैरेलल रखो। ये दो तीन काम आपने कर लिया, आपका ना तो कभी head fall होगा ना आपको कभी बॉल ब्लर होगा, ठीक है। आज का टॉपिक बहुत यूनिक था, आपको यूट्यूब पे टॉपिक देखने को मुश्किल ही मिलेगा। If you like the video give me thumbs up, keep supporting me, thank you.